जल ही टीवी पर धमाल मचाने आ रहा है एक तक अपूर का कसोटी जिंदगी की टूप धालखी में अनुराख प्रेलना के 23 फीट उचे स्टेच्यो को मुंबई के अनवीर किया गया जहां टीवी इंडस्ट्री से जुड़े काई बड़े स्टार पहुंचे बता दें कि हर बीटते दिन के साथ इस सीरियल से जुरी कोई ना कोई बड़ी खबर भी सामने आ रही है लेकिन हम बुमबई मिरर की ताज़ा रिपोर्ट की माने तो बॉलिवड एक्ट्रस ईशा देवल का नाम भी इस शो से जुड़ गया है खबर है कि इशा देवल भी शो में कैमयो करती नज़र आसती है दरिसल कल अनुराग प्रिणा के स्टैचियो अनावरन के मौके पर इशा देवल भी अपने हस्बेन भरत तखतानी के साथ पहुची थी इस ईवेंट पर जब इशा से पूछा गया कि क्या वो भी इशो का हिस्सा है तो उन्होंने बताया इसका जवाब आपको वक्त के साथ ही मिलेगा वलब भले ही इशा देवल ने इस बात पर पक्की मोहर ना लगाई हो कि वो कसौटी टू का हिस्सा है या नहीं लेकिन उन्होंने इससे इनकार भी नहीं किया इसका मतलब ये हिए कि कसौटी टू का इंतजार कर रही ORIANS यह उमीद कर सकती है कि इसमें ईशा देवल भी बिखाई दे सकती है इसके अलाब बता दें कि इस इवन्ट पर जब ईशा देवल से पूछा गया कि कसौटी के ओरिजनल पार्ट में उनका पसंदिदा केदार कौन सा था तो उन्होंने बताया उन्हें मिस्टर बजाग बहुत पसंद थी क्योंकि रॉनेत रॉय असल जिंदिगी में भी उनके अच्छे दोस्त है आपको बदा दें कि चानल और मेकर्स कसौटी को प्रमोट करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे शो का प्रमोशन पूरे जबरदस तरीके से हो रहा है और हाल फिलाल में अगर देखा जाए तो ऐसा प्रमोशन किसी भी शो का नहीं दिखा ऐसे में हम उम्मीद करते हैं कि एक तक कपूर के कसौटी जिन्दगी से जैसी ओर्डियंस को उम्मीदे हैं ये शो उन उम्मीदों पर खराफ रहे